banka जिले में एक नाबालिग युवती का दुष्कर्म के बाद वीडियो वायरल करने का मामला सामने आया है। पीड़िता ने थाने में मामला दर्ज कराया है। घटना banka जिले के Dhoraiya थाना के रनगांव बुजुर्ग की है। पीड़ित युवती ने आवेदन में कहा है कि 19 मई घर से बाहर शौच के लिए गई थी। रास्ते में गांव के ही शमशेर नाम के युवक ने उसके साथ दुष्कर्म किया और घटना का वीडियो बना लिया और किसी के कहने पर वीडियो वायरल करने की धमकी दी। उसके बाद पीड़िता को युवक ब्लैकमेल करने लगा और वीडियो वायरल करने की धमकी देकर कई बार दुष्कर्म किया। अंत में पीड़िता ने तंग आकर घटना की जानकारी अपने परिजनों को दे दी। जब पीड़िता के परिजन शमशेर के घर कहने गए तो युवक और उसके पिता ने युवती के पिता को मारपीट कर भगा दिया एवं वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल कर दिया। इसके बाद पीड़िता अपने पिता के साथ Dhoraiya थाना पहुंची और आरोपी युवक शमशेर एवं उसके पिता मौलवी यूनुस पर मामला दर्ज कराया। पूरे मामले में Dhoraiya थाना प्रभारी महेश्वर राय ने घटना की प्राथमिकी दर्ज कर ली एवं आरोपी को गिरफ्तार करने के लिए छापेमारी कर रही है। साथ ही पीड़िता का मेडिकल कराया जा रहा है। फिलहाल दोनों आरोपी गांव से फरार हैं। कुंदन कुमार की रिपोर्ट big news के लिए। banka जिला के Bounsi थाना क्षेत्र के शिमला मोड़ समीप अज्ञात अपराधियों ने बरमनिया गांव के करीब 30 वर्षीय मोटरसाइकिल सवार युवक को जान मारने की नीयत से गोली मार दी। गोली युवक के दाहिने हाथ में लगकर फंस गई। जानकारी के अनुसार गांव निवासी अर्जुन यादव का पुत्र हीरा यादव अपने चचेरे भाई की बारात में शामिल होने मोटरसाइकिल से अपने दोस्त गांव निवासी प्रमोद शाह के पुत्र विकास कुमार शाह के साथ गंगटा गांव जा रहा था। बताया जाता है कि पहले से घात लगाया दो बाइक सवार पांच लोगों ने दनादन दो गोली चलाई। एक गोली से दोनों युवकों ने अपने आप को किसी तरह बचा लिया, लेकिन दूसरी गोली बाइक के पीछे बैठे हीरा के दाहिने बांह में लग गई। घटना की जानकारी Bounsi थाना को देने के बाद गश्ती पर निकले एसआई बनारसी प्रसाद ने युवक को इलाज के लिए रेफरल अस्पताल पहुंचाया। घटना की जानकारी मिलने के बाद परिजनों की भारी भीड़ अस्पताल परिसर में इकट्ठी हो गई। अस्पताल में ड्यूटी पर तैनात चिकित्सक पंकज कुमार के द्वारा इलाज के लिए बेहतर चिकित्सा के लिए भागलपुर रेफर कर दिया गया। बताया जाता है कि युवक के परिजनों के द्वारा गोली किसी निजी क्लिनिक में निकलवाई गई। सूत्रों की माने तो पुरानी रंजिश को लेकर यह घटना हुई है। मामले में पूछे जाने पर थानाध्यक्ष राजकिशोर सिंह ने बताया कि मामले की जानकारी मिली है, घटना की छानबीन की जा रही है। banka जिला के amarpur थाना क्षेत्र के दिग्घी पोखर गांव के समीप बाइक चालक ने ऑटो चालक एवं खलासी को मामूली से विवाद में पीटकर बुरी तरह से जख्मी कर दिया। जख्मी ऑटो चालक बैकुंठ दास एवं इनके सहकर्मी उत्तम कुमार दास का प्राथमिक उपचार रेफरल अस्पताल में डॉक्टर पंकज कुमार के द्वारा किया गया। वहीं दोनों जख्मियों की गंभीर स्थिति को देखते हुए डॉक्टरों ने बेहतर इलाज के लिए भागलपुर रेफर कर दिया। मौके पर जख्मी चालक के पुत्र गुरुदास ने बताया कि गायत्री शक्ति पीठ स्थित अमित कुमार के बिस्कुट गोदाम से ऑटो पर बिस्कुट लोड कर amarpur की ओर जा रहे थे। तभी ऑटो पर बंधी तिरपाल आंधी के कारण उड़कर बगल से जा रहे बाइक सवार के ऊपर गिर गया, जिससे बौखलाए बाइक सवार दिग्घी गांव निवासी राजू यादव, संतोष यादव अन्य लोगों ने मिलकर लोहे के सरिया एवं डंडा से प्रहार करते हुए जख्मी कर दिया। डॉक्टरों ने जख्मी की स्थिति चिंताजनक बताई है।
amarpur थाना क्षेत्र के लोंगाय गांव में तेज हवा और आंधी कारण एक ताड़ का पेड़ टूटकर गिर गया, जिससे एक छह वर्षीय बच्ची की मौत हो गई, जबकि एक बच्चा बुरी तरह से जख्मी हो गया। मृत बच्ची गांव के ही जट्टू दास की छह वर्षीय पुत्री साक्षी कुमारी बताई गई, जबकि जख्मी लोंगाय गांव निवासी फोटो दास की पुत्री प्रिया कुमारी बताई गई। घटना के संबंध में ग्रामीणों से मिली जानकारी के अनुसार गुरुवार की संध्या तेज हवाओं के साथ बारिश शुरू हो गई। इसी दरमियान दोनों बच्ची भागते हुए अपने घर आ रही थी, तभी गांव के समीप स्थित सूखे ताड़ का पेड़ धराशायी होकर गिर गया, जिसकी चपेट में दोनों बच्चियां आ गई। घटना में एक बच्ची की मौके पर ही मौत हो गई, जबकि एक बच्ची बुरी तरह से जख्मी हो गई। जख्मी बच्चों का उपचार रेफरल अस्पताल amarpur में किया जा रहा है। घटना के बाद मृतक बच्ची के परिजनों में कोहराम मच गया है। बच्ची के परिजनों का रो रोकर बुरा हाल देखा गया, जबकि मौजूद ग्रामीणों की आंखें भी नम थी। banka जिला के amarpur थाना क्षेत्र के सिहुड़ी मोड़ के समीप ग्यारह हजार तार की चपेट में आने से ग्यारह वर्षीय बालक जख्मी हो गया। जख्मी खेमीचक घरानी निवासी अशोक दास का पुत्र ललन कुमार का प्राथमिक उपचार रेफरल अस्पताल में डॉक्टर नवल किशोर शाह के द्वारा किया गया। बालक की गंभीर स्थिति को देखते हुए बेहतर इलाज के लिए उसे भागलपुर रेफर कर दिया गया। मौके पर बालक के परिजनों ने बताया कि आवश्यक कार्य के लिए बालक बाहर गया था। इसी दौरान जमीन से झूलते ग्यारह हजार वोल्टेज की चपेट में बच्चा आ गया और तेज झटके के साथ बच्चा जमीन पर गिरकर बेहोश हो गया। मौके पर मौजूद ग्रामीणों ने बताया कि करीब एक माह पूर्व स्टार बस ने अनियंत्रित होकर बिजली के खंभे में टक्कर मार दी थी, जिस कारण ग्यारह हजार वोल्टेज की तार जमीन की ओर झुक गई थी। एक माह बीतने के बावजूद भी बिजली विभाग इस ओर ध्यान नहीं दिया, जिसके कारण ऐसी दर्दनाक घटना घटित हो गई। घटना की सूचना मिलने पर banka थाना के भाजयुमो नगर महामंत्री भोलू पोद्दार अस्पताल परिसर पहुंचे एवं पीड़ित परिवार से मिलकर सांत्वना व्यक्त करते हुए दोषी बिजली विभाग के कर्मियों पर उच्च अधिकारियों से कड़ी कार्रवाई करने की मांग की। मौके पर उन्होंने बताया कि बिजली विभाग के कर्मियों की लापरवाही के कारण क्षेत्र में कई लोग और मवेशी विद्युत प्रभावित तार की चपेट में आकर अपनी जान हाथ से गंवा रहे हैं। उन्होंने अविलंब विद्युत विभाग के कर्मियों से क्षेत्र में जर्जर हो चुके तार को बदलकर अच्छी क्वालिटी की तार लगाने की अपील की। मौके पर जख्मी बालक का उपचार कर रहे डॉक्टरों ने बालक की स्थिति चिंताजनक बताई है।
सूचना मिली कि एक बच्चे को सीढ़ी मोड़ में करंट लग गया है और ये बहुत निंदनीय है। बिजली विभाग का घोर घोर बोलिए ये, यानी कि लाप
मतलब क्या हुआ, घटना क्या है?
घटना क्या, एक बच्चे को करंट लग गई है, वो बुरी तरह से जख्मी है।
हम्म।
वो अस्पताल आए इलाज करने के लिए, उनका परिजन आया वो इलाज करवाने के लिए बच्चा का। और तो हम यही कहेंगे कि ये बिजली विभाग सुस्त निकम्मी हो गई है।
तो आपकी सरकार है, आप इसमें क्या कर रहे हैं?
सरकार तो काम अपना कर ही रही है, मगर इसमें जो है यहाँ के जो जेई हैं ये सब सुस्त पड़े हुए हैं, एकदम कोई काम ही नहीं जानते कि क्या।
जैसा ये अभी जानकारी मिला कि आज से कुछ दिन पहले वहाँ पे कुछ बस का टक्कर हुआ था, जिसमें पोल क्षतिग्रस्त हो गया, ग्यारह हज़ार का तार ज़मीन से बिल्कुल नज़दीक सट गया। बिजली विभाग के लोग तीस हज़ार रुपया भी लिए और उस तार को सीधा नहीं किए।
देखिए ये मामला हमें जानकारी नहीं है, अब क्या कौन लिए हैं ये हम नहीं बता।